Welcome to Sourav Samajik all rounder channel. Sourav Samajik all rounder channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी नहीं दबाए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी दबाने ना भूलें।
तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पलक झपकते ही आपको याद हो जाएंगे।
चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज मैं बताने जा रहा हूं नया चैप्टर है त्रिभुज। ये कोई नया चैप्टर नहीं है। इस चैप्टर से मैं पिछला वीडियो एक दो गो पार्ट वन और पार्ट टू भी अपलोड कर चुका हूं। जिसको देखना है और समझना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप जाकर देख सकते हैं इसी वीडियो के नीचे में। और एक नया चैनल होगा इंग्लिश मैथमेटिक डॉक्टर, उस चैनल को आप सब्सक्राइब करके घंटी अवश्य ही दबा दें ताकि कोई भी वीडियो विज्ञान से हिसाब जितने भी है Class 9th का टेंथ का और पत्र से रिलेटेड आपको उस चैनल पर वीडियो मिलता ही रहेगा। तो देर किस बात का, आप जाकर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप जाकर सब्सक्राइब अवश्य कर दें। तो त्रिभुज है, ठीक है, इस पार्ट से मैं दो वीडियो तो पहले अपलोड कर चुका हूं। इतना ही नहीं, मैं इस पार्ट से रेखा एवं कोण, निर्देशांक ज्यामिति, हीरोन का सूत्र का पांच वीडियो, ठीक है, रेखा एवं कोण का लगभग सारा क्वेश्चन, बहुपद, संख्या पद्धति, सारा, एक भी क्वेश्चन मैं ऐसा नहीं होगा कि मैं छोड़ दिया हूं। मेरा यही सिद्धांत है कि कोई भी चीज़ मैं बताऊंगा तो एक भी कारण क्या, आज मैं एक से आठ तक बताया तो कल नौ नंबर से बताऊंगा। ये नहीं कि एक छोड़ दिए ये बन जाता है तो दूसरा आप ऑटोमेटिक बना लीजिए, नहीं बन जाता है तो वो अपना समझेगा, नहीं बनाएगा। जिससे नहीं बनता है, अगर कमज़ोर स्टूडेंट है कोई तो वो कैसे बनाएंगे, तो उसको समझना है। सारा का सारा हिसाब आप लोगों को जो भी है आप लोगों के सामने मैं बनाता हूँ, और जहाँ तक संभव है कि आप लोग भी इस वीडियो के माध्यम से इस बार जो बोर्ड एग्जाम होगी अच्छे अंक से जहाँ तक संभव है कि ज़रूर पास कर जाइएगा। तो सारा वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूँ। इसका पहला वीडियो भी होगा, ठीक है, चतुर्भुज होगा, ठीक है, फिर आया होगा वृत्त, वृत्त से रिलेटेड जितने भी चित्र है, ठीक है, चित्रात्मक प्रश्न, सारा का सारा मैं अपलोड किया हूँ। जिसको भी पढ़ना है पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया होगा। और जिसको अगर डिस्क्रिप्शन में लिंक नहीं भी दिया होगा तो इस चैनल में आप वीडियो में जाएं, प्ले लिस्ट में जाकर सारा वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज मैं बताऊंगा बाईस नंबर से। ये सब अगर आप लोगों को समझना है किस तरह से, तो मैं आप लोगों को इस तरह से पहले समझा चुका हूं। जो वीडियो में लिंक दिया गया है एक बार अवश्य देख ले ये कैसे आते हैं, ये सब जो बनाया जाता है कैसे बनाया जाता है, इस तरह से समझा दूंगा कि कोई भी मॉडल सेट आ जाए या कुछ भी आ जाए फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है, आप जरूर ही बना दीजिएगा। तो ध्यान दीजिए बाईस नंबर में है त्रिभुज एबीसी में ए बी बराबर बी सी। ध्यान दीजिएगा, त्रिभुज एबीसी में ए बी बराबर है बी सी और कोण सी जो है, कोण सी जो है अस्सी डिग्री, तो कोण बी का मान क्या हो जाएगा, तो आपको पता रहेगा कोण ए का मान और कोण सी का मान, तो बी के मान आप आसानी से निकाल लीजिएगा क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग होता है एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है।
त्रिभुज के तीनों कोणों का योग होता है 180 डिग्री, तो आप आसानी से निकाल लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले शायद मैं शायद 22 से बनाया कि 21 से, तो चलिए मैं 21 से ही आप लोगों को समझा दूंगा, ठीक है, 20 नंबर से जो भी होगा, तो ध्यान दीजिए। तो क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, ठीक है, 20 नंबर में एक समकोण त्रिभुज में सबसे लंबी भुजा क्या होती है। मान लीजिए एक समकोण त्रिभुज बना दिए हैं, ठीक है, यहाँ पर एक समकोण त्रिभुज है, इसकी लंबी भुजा क्या हो जाएगी, इसे बोला जाता है भुजा, इसे बोला जाता है, यहाँ से यहाँ जो रेखा है इसको भुजा, एगो यहाँ पर है इसको भी बोला जाता है भुजा, इसको भी यहाँ से यहाँ है भुजा बोला जाता है, यानी जो रेखा है एगो यहाँ इसको भी भुजा, इस रेखा को भी भुजा बोला जाता है, ए सी भी जो है रेखा को भुजा बोला जाता है। तो आपको बिल्कुल दिखाई देता होगा कि सबसे लंबा भुजा कौन ठो है, ये होगा कि ये होगा कि ये होगा, बिल्कुल दिखाई देता होगा ए सी, यानी ये वाला जो रेखा है ए से सी में जो खींचे हैं यही लंबा है। इस रेखा का नाम है एच, इस रेखा का नाम है एच, जिसे अंग्रेजी से हाइपोटेनियस बोला जाता है, और इस रेखा का नाम है पी परपेंडिकुलर, और इस रेखा का नाम है बी, जिसे इंग्लिश से बेस बोला जाता है। बेस मिस हो गया आधार, लंब, और ये हो गया कर्ण। तो सबसे लंबी भुजा क्या हो जाएगी, तो इस त्रिभुज में सबसे लंबी भुजा हो जाएगी कर्ण। इस त्रिभुज में यानी सबसे लंबी भुजा पूछ रहा है 21 नंबर में, समकोण त्रिभुज में ये हुआ समकोण, समकोण मतलब होता है 90 डिग्री, समकोण मतलब होता है 90 डिग्री। तो 90 डिग्री में सबसे लंबी भुजा पूछ रहा है, सबसे लंबी भुजा क्या हो जाएगी, तो सबसे लंबी भुजा हो गया कर्ण। उसके बाद है 21 नंबर में ध्यान दीजिए, समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितना डिग्री का होगा, तो तीनों कोणों का योग होता है कितना, 180 डिग्री। तो कितना कितना होगा, तो थ्री ए बराबर मान लीजिए होता है 180 डिग्री, ठीक है, नियम से बनाइएगा तो ए बराबर हो जाएगा 180 बटे तीन गो है, ठीक है, तीन गो कोना है ना, तो तीन से क्या करना है, भाग दे देना है 60, यानी त्रिभुज के तीनों कोनों यानी प्रत्येक कोण कितना कितना डिग्री का हो जाएगा, 60 60 60, छतिया 18, 180 डिग्री हो जाएंगे। तो त्रिभुज समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितना डिग्री का होगा, 60 डिग्री का। तो 22 नंबर का क्वेश्चन है, त्रिभुज एबीसी में ए बी बराबर है बी सी के और कोण सी बराबर है 180 डिग्री, तो कोण बी का मान निकालना है, ठीक है, कोण बी का मान, तो कोण किसका मान निकालना है, बी का मान, यानी इसका मान निकालना है, ठीक है, और सी का मान दिया हुआ है 80 डिग्री। ध्यान दीजिए, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा, ठीक है, ये बिल्कुल आसान है, सिर्फ चित्र देखिएगा और बन जाएगा, इसलिए मैं इसको बाद में बना रहा हूँ। जो क्षेत्रमिति सब है, थोड़ा बड़े बड़े हिसाब था, उसको मैं बना दिया हूँ। अब ध्यान दीजिए, आप देखिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा, लेकिन वीडियो को सारा का सारा देखना है और आप लोगों को फुल वीडियो देखना है। तो ध्यान दीजिए, त्रिभुज एबीसी में ए बी जो है, ए बी जो है बराबर है किसका, बी सी का बराबर है, ठीक है, ए बी बराबर है बी सी का। कोण सी बराबर कितना डिग्री है, 80 डिग्री, कोण सी बराबर 80 डिग्री है। तो पहले आपको पता होगा, मान लीजिए ये ए ए, ठीक है, इस कोण में, इस कोण में ध्यान दीजिए क्या है जो दोनों में आता है, बी भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, ठीक है, याद रखिएगा। या फिर 2 मिनट के लिए आप जान जाइए कि बी बी क्या हो गया, कट गया, ठीक है। तो यानी कोण सी 80 है, तो यहाँ पर हो जाएगा ए बी बराबर बी सी है तो हो जाएगा बी बी कट गया, क्या हुआ, कोण ए बराबर कोण सी। यहाँ तक समझ गए, बी बी कट गया तो कोण ए बराबर कोण सी हुआ, ठीक है। कोण ए बराबर जो हुआ कोण सी हुआ, इतना से याद रखिएगा। और सी जो है 80 डिग्री का है, और जब बराबर है, जरा सोचिए ये दोनों जब क्या है बराबर है, और ई 80 है तो ये क्या होगा, 80 ये भी होगा। तो बात त्रिभुज के तीनों कोणों का योग होता है 180 डिग्री, तो कोण ए जोड़ कोण बी जोड़ कोण सी बराबर हो जाएंगे 180 डिग्री, ठीक है। कोण ए जोड़ कोण बी जोड़ कोण सी बराबर हो जाएंगे 180 डिग्री। तो कोण ए, ए बराबर है सी के जगह, तो कोण ए है तो लिख दिए यहाँ पर कोण ए, ठीक है। कोण बी, बी के मान कितना है, नहीं है, तो कोण बी लिख दिए, ठीक है। कोण सी, कोण सी के मान कितना दिया हुआ है 80, तो लिख दिए यहाँ पर 80। तो बोल रहा है जहां पर कोण सी है ये दोनों तो बराबर है, तो अभी फिलहाल लिख देते हैं 180 डिग्री, ये दोनों बराबर है, सी और ए बराबर है, तो इसको भी लिख सकते हैं कोण क्या लिख दिए सी, दोनों जब बराबर है तो सी के जगह ए लिख सकते हैं और ए के जगह सी भी लिख सकते हैं, तो दोनों जब बराबर है तो कोण सी जोड़, ध्यान दीजिए, तो कोण सी यानी ये भी कितना हो जाएंगे 80 डिग्री का, ये भी कितना डिग्री का हो गया 80 डिग्री का, तो कोण सी बराबर है, तो कोण बी प्लस हो जाएंगे 80 डिग्री बराबर 180 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएंगे 80 80, दुगो हो गया 80 80 कितना हो गया एक सौ, एक सौ साठ डिग्री प्लस कोण बी बराबर हो जाएंगे 180 डिग्री, एकदम सिंपल तरीका। तो कोण बी बराबर हो जाएंगे 180 डिग्री और ये प्लस में बराबर के इधर गए तो 160 डिग्री, तो कोण बी बराबर जो हो गए 20 डिग्री, जहां होगा 20 डिग्री आंसर वही होगा इसका आंसर, यानी कोण बी के मान क्या आ गया 20। तो कोण क्या पूछ रहा है, किसका मान पूछ रहा है, कोण बी बराबर है कितना 20 डिग्री का, तो 20 डिग्री आंसर। तेईस नंबर में हिसाब है, देखिए त्रिभुज एबीसी में ए बी बराबर ए सी, त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज एबीसी में ए सी बराबर, ध्यान दीजिए ए बी, त्रिभुज एबीसी में ए बी बराबर क्या है, ध्यान दीजिए, तो ए बी बराबर ए सी, यानी ए बी बराबर हो गया ए सी, ए बी बराबर हो गए ए सी, ठीक है। त्रिभुज एबीसी में ए बी बराबर ए सी, कोण बी बराबर 70 डिग्री, तो हो जाएंगे कोण बी बराबर जो है 70 डिग्री, यानी ए बी सी में ध्यान दीजिए बोलता है ए बी बराबर ए सी, ए बी जो है बराबर है ए सी का, ठीक है। और कोण बी बराबर कितना डिग्री है, कोण बी बराबर है 70 डिग्री। मान लीजिए 2 मिनट के लिए ए ए कट गया, तो कोण बी बराबर क्या हो गया, कोण बी बराबर 70, तो कोण सी बराबर भी क्या होगा, बिल्कुल 70 डिग्री होगा, होगा ना। तो याद रखिएगा इतना सा ठीक है, याद रखिएगा कोण सी बराबर भी 70 डिग्री हो गया, तो लिखना है कोण ए जोड़ कोण बी जोड़ कोण सी बराबर 180 डिग्री। आप लोग सोचते होंगे कि कोण ए जोड़ बी जोड़ सी क्यों लिखे, देखिए कोण ए जोड़ कोण बी जोड़ कोण सी 180 डिग्री हो गया है, ठीक है। तो ध्यान दीजिए ए, ए के मान कितना है, कुछ नहीं है, क्या निकालने बोल रहा है, किसका मान, ए तेईस नंबर में बोला जा रहा है ए का मान निकाले, ठीक है, ए का मान, तो ए का मान हो जाएगा कौन, ए का मान, तो ए का मान तो निकालना है, तो ए का मान अभी फिलहाल नहीं है। बी, बी के मान कितना है 70 डिग्री, बी का मान कितना है 70 डिग्री, और बोल रहा है कोण बी बराबर है कोण सी के, जब बी है 70 तो ये भी होगा कितना डिग्री का, 70 डिग्री का, बराबर 180 डिग्री। यहाँ पर आप ये भी लिख सकते हैं कोण बी जोड़ कोण बी, दो बार भी लिख सकते हैं, कारण क्या दोनों कोण बराबर है, लिख सकते हैं। तो कोण ए बराबर हो जाएंगे कोण ए प्लस सत्तर सत्तर क्या हो गया 140 बराबर 180 डिग्री। तो कोण ए बराबर हो जाएंगे 180 डिग्री, और ये प्लस में है बराबर के इधर जाएंगे तो हो गया माइनस 140 डिग्री। तो कोण ए बराबर हो जाएंगे सिर्फ 40 डिग्री। तो तेईस नंबर में है कहाँ चालीस, कितना डिग्री है 40 डिग्री, जहाँ है 40 डिग्री वही होगा इसका आंसर। चौबीस नंबर में है त्रिभुज एबीसी में ए बी बराबर ए सी, त्रिभुज ए बी सी में ए बी बराबर ए सी है, ए बी बराबर ए सी, ध्यान दीजिए त्रिभुज ए बी सी में ए बी बराबर ए सी है, और तो क्या हो जाएगा ए ए मान के चलिए कट गया, तो कोण बी बराबर हो गया कोण सी, कोण बी बराबर हो गया कोण सी। और बोला जा रहा है चौबीस नंबर में कोण बी के मान है पचपन डिग्री, कोण बी बराबर है पचपन डिग्री। और जरा सोचिए जब कोण बी के मान पचपन है तो कोण सी के मान क्या हो जाएगा, कोण सी ये दोनों जब बराबर है, ध्यान दीजिए ये दोनों बिल्कुल बराबर है, कोण बी और कोण सी बराबर है, इतने से सोच लीजिए। तो कोण बी बराबर पचपन हुआ तो कोण सी बराबर कितना डिग्री होगा, ये भी पचपन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है चौबीस नंबर में कोण बी बराबर पचपन डिग्री हो गया, ठीक है। तो ए का मान निकालना है, ए के मान क्या हो जाएगा, तो सबसे पहले लिखना है कोण ए जोड़ कोण बी जोड़ कोण सी बराबर 180 डिग्री हो गया। तो बी और सी के मान भर देना है पचपन, यहाँ भी भर दिए पचपन बराबर 180 डिग्री। तो कोण ए पचपन पचपन क्या हुआ 110, कोण ए प्लस 110 डिग्री बराबर 180 डिग्री। तो रहे हैं तो यहाँ पर जो देख रहे हैं 180 में क्या करना है 110 घटा देंगे तो क्या हो गया बिल्कुल 70 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। 180 में 110 ये प्लस में बराबर के इधर जाते हैं तो 70 डिग्री हो गए, ठीक है, यानी 110 डिग्री हो गए। तो 180 में 110 घटेंगे तो 70 डिग्री। तो 24 नंबर में है कोण ए का मान हो जाएगा 70 डिग्री। अब 25 नंबर में एबीसी में कोण बी बराबर 55 डिग्री और कोण ए बराबर 70 डिग्री, ठीक है। ध्यान दीजिए एबीसी में कोण बी जो है कोण बी बराबर 55 डिग्री और कोण ए बराबर है 70 डिग्री। ध्यान दीजिए कोण त्रिभुज एबीसी में मान लीजिए त्रिभुज एबीसी बना लिए हैं, ठीक है, एबीसी में यही त्रिभुज मान लेते हैं। 25 नंबर में त्रिभुज एबीसी में कोण बी, कोण बी बोला, बोला जा रहा है, यहाँ पर ध्यान दीजिए कोण ए बराबर है 70, कोण ए बराबर 70, तो कोण बी बराबर क्या हो जाएंगे, कोण बी बराबर दिया गया है 55, ठीक है। तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग आप लोगों को पता होगा कि 180 डिग्री होता है। तो 70 जोड़, ध्यान दीजिए 70 लिखना है, उसी तरह से लिखिए ए जोड़ बी जोड़ कोण सी बराबर हो गए 180 डिग्री, ठीक है, 180 डिग्री। तो ए के मान क्या है 70, बी के मान क्या है 55, और कोण सी बराबर क्या हो गया 180 डिग्री। 70 और 55 क्या हो जाएंगे 125 डिग्री, 125 डिग्री हो गए, ठीक है, 125 डिग्री जोड़ कोण सी बराबर 180 डिग्री, तो हो जाएंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिए कोण सी बराबर 180 डिग्री माइनस 125 डिग्री, घटा देंगे तो कोण सी बराबर क्या हो गया 55 डिग्री, यानी कोण ए का मान क्या था, सी के मान आ गया 55, ठीक है, और बी के भी मान है कितना 55 डिग्री, और ए के जो मान आया कितना डिग्री है 70 डिग्री। तो के को कोण सेम मिल रहा है एक दो, तो कैसा त्रिभुज होगा, अगर दो गो कोण बराबर हो तो समद्विबाहु त्रिभुज कहलाती है, और एक कोण 90 डिग्री का हो तो ये त्रिभुज समकोण त्रिभुज कहलाती है, और दो गो कोण मान के चलिए साइड साइड है तो ये त्रिभुज होगा, दो गो कोण बराबर है तो समद्विबाहु, यानी द्वि लगा हुआ है यहाँ पर, तो समझ जाइए कि समद्विबाहु त्रिभुज है। तो 25 नंबर में होगा कैसा त्रिभुज हो जाएगा, दो गो 55 निकला, बी का भी मान निकला 55 और सी का जो मान निकाले, ठीक है, उसका भी आया 55, इसलिए हो गया समद्विबाहु त्रिभुज। 26 नंबर में त्रिभुज एबीसी में ए बी बराबर ए सी, त्रिभुज एबीसी में 26 नंबर में त्रिभुज ए बी सी में ए बी बराबर, ध्यान दीजिए 25 नंबर जी 26 नंबर ए बी बराबर ए सी, ए बी बराबर है ए सी, तो ए ए मान के चलिए कट गया, तो कोण बी बराबर हो गया, ध्यान दीजिए कोण बी बराबर कौन सी, कोण बी बराबर कौन सी, और पहले से लिखा हुआ है कोण बी बराबर हो गया कौन सी, कोण बी के मान है 45 डिग्री, ठीक है, कोण बी के मान है 45 डिग्री, कोण बी बराबर कौन सी, अगर कोण बी के मान है 45 डिग्री तो कोण सी के भी मान क्या आ जाएगा, बिल्कुल 45 डिग्री आएगा। ये दोनों जब बराबर है एक ही चीज है, ये 10 होगा तो ये भी 10 होगा क्योंकि बराबर है। ये 5 फीट के लंबाई होगा, मान लीजिए कोई आदमी हुआ, ठीक है, ये 5 फीट का है तो ये भी आदमी क्या हो जाएगा 5 फीट का होगा। ये अगर 45 फीट का है तो ये भी 45 फीट का होगा। जब कोण बी और कोण सी जब बराबर है तो ये 45 हुआ तो ये क्या 60 थोड़ा हो जाएगा, ये भी होगा 45 डिग्री का। तो कोण बी और कोण सी कितना डिग्री का होगा 45। तो क्या पूछ रहा है 26 नंबर में बोल रहा है कोण बी 45 है तो कोण सी क्या होगा, ये भी 45 होगा, तो 45 हो गया। इसी प्रकार ध्यान दीजिए बी, बी है ना, बी और ए का मान निकालने बोल रहा है, बी बी कट गया, बी बी कट गया, ए का मान, तो इसको कैसे निकालना है ध्यान दीजिए 27 नंबर में जो है ध्यान दीजिए सत्ताईस नंबर में निकालना है, यहाँ पर जो लिखा हुआ ए बी सी में बी सी बराबर A B, A B C में ध्यान दीजिए, ए बी सी में बी सी बराबर हो गया ए सी। यहाँ पर बोल रहा है बी सी बराबर ए सी, तो कोण बी बराबर है अस्सी डिग्री। मान लीजिए कोण बी बराबर है अस्सी डिग्री, तो बी सी बराबर क्या है ए सी, नहीं लिखा हुआ है बी सी बराबर ए बी लिखा हुआ है, ठीक है, बी सी बराबर लिखा हुआ है ए बी, तो बी सी बराबर है ए बी, तो बी बी कट गया, ठीक है, और बी के मान कितना है, ध्यान दीजिए बी का मान है पैंतालीस डिग्री, कोण बी बराबर है पैंतालीस डिग्री, ठीक है, कोण बी का जो मान है पैंतालीस डिग्री, तो कोण सी बराबर कोण, कोण क्या हो गया, कोण ए, कोण सी बराबर क्या हो गया, कोण बी बी कट गया, तो सी और ए बचा, तो कोण सी बराबर कोण ए हो गया, ठीक है, कोण सी बराबर कोण ए। अब लिख सकते हैं कोण ए जोड़ कोण बी जोड़ कोण सी बराबर 180 डिग्री। ये हिसाब में थोड़ा ध्यान दीजिए, ठीक है। तो ये दोनों बराबर है, एक ही कोण आ रहा है बराबर, ठीक है, ए और सी, बी के मान दिया हुआ है, तो कोण बी के मान कितना दिया हुआ है यहाँ पर देख सकते हैं 45, तो यहाँ पर लिख दिया 45। अब बोला जा रहा है कोण ए जो बराबर है कोण सी के बराबर है, कोण ए जो बराबर है ध्यान दीजिए कोण सी के, तो दोनों तो है, तो यानी कोण ए के जगह कोण सी भी लिख सकते हैं, दोनों तो बराबर है, तो यहाँ पर लिख सकते हैं कोण ए जोड़, ये तो बराबर है, ए के जगह सी भी लिख सकते हैं, कोण ए सी के जगह ए मान, ए मान भर दिए, क्योंकि दोनों जब बराबर है तो मान भरने में क्या दिक्कत है, 180 डिग्री। तो कोण ए कोण ए क्या हो गया, के गो कोण ए हो गया, कोण ए एगो यहाँ है, कोण ए एगो यहाँ है, तो दो गो हो गया कोण ए बराबर 180 डिग्री, और ये प्लस में बराबर की इधर गया तो हो गया 45 डिग्री, तो हो गया यहाँ पर कितना 45 डिग्री, ठीक है। तो 27 नंबर में जो है कोण ओ, कोण बी का मान है 80 डिग्री, तो कोण बी का जो मान है यहाँ हम देख लिए हैं, कोण 26 नंबर का देख लिए हैं, कोण बी बराबर होगा, कोण इसका मान भरना है, ठीक है। कोण बी बराबर 80 डिग्री है, यानी कोण बी बराबर जो हो गया है 80 डिग्री हो गया है, ठीक है, मीन्स हो गया। तो कोण बी के जगह क्या भर दिए 80 डिग्री, यहाँ 80 भरा जाएगा, ठीक है, कोण बी, तो यहाँ भी हो जाएगा 80 डिग्री, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, मान भरा गया है, 27 का नहीं भर के 26 का भरा गया, ठीक है। कोण बी बराबर क्या है 80 डिग्री, तो यहाँ पर भर दिए 80 डिग्री, तो यहाँ पर हो जाएंगे, ध्यान दीजिए, टू कोण ए बराबर हो गया 180 में 80 घट गया तो हो गया 100, तो कोण ए बराबर क्या हो गया 100 ऊपर, और ये वाला जो 2 आ गया नीचे, इसको कटा दिए तो क्या हो गया 50। तो कोण ए बराबर यदि आया 50, यदि कोण ए बराबर 50 आया तो जब कोण ए और कोण सी बराबर है, जब कोण ए आया 50 तो कोण सी भी आएगा कितना 50 डिग्री। अब पूछ किसका रहा है, जिसको अभी पूछेगा तो जवाब मिल जाएगा। ए का भी निकाल दिए, बी सी का भी निकाल दिया और बी का तो है ही है 80, ठीक है, लिखने में हुआ था, बी का भी निकाल दिए थे कितना, तो किसका पूछ रहा है ध्यान दीजिए, पूछा जा रहा है यहाँ पर ध्यान दीजिए 27 नंबर में पूछा जा रहा है कोण ए का मान, कोण ए का मान क्या है, ध्यान दीजिए कोण ए का मान निकाल दिए 50, तो कोण ए का मान हो गया 50 डिग्री। अब 28 नंबर देखिए, 28 नंबर ये एकदम सेम तरीका से है, अगर ये समझ गए तो 28 नंबर बिल्कुल समझ जाइएगा, ठीक है। ध्यान दीजिए 28 नंबर में होगा, ध्यान दीजिए 28 नंबर का शायद वीडियो लंबा हो चुका है तो चलिए 28 नंबर मैं बना ही देता हूँ। तो जिसको भी कमेंट करना है, एक बात ध्यान से सुन लीजिए, जिसको इस वीडियो में कमेंट करना है कुछ कमेंट नहीं करना है, सिर्फ आप अपना नाम लिखकर कमेंट करना है कि कौन सा विद्यार्थी ऑनलाइन के माध्यम से पढ़ रहे हैं, सिर्फ अपना नाम लिखना है और कुछ नहीं। नाइस लिखने का मन है वो होगा तो लिखना है, लेकिन आप अपना नाम लिखिएगा कमेंट में। इस बार क्या करना है, अपना नाम लिखिएगा और वीडियो पसंद होगा तो लाइक करना है, अन्यथा मैं ज़बरदस्ती नहीं बोलूँगा कि लाइक करना है। जिसको भी अगर इस चैनल से पढ़ रहे हैं मन पसंद हुआ तो वो ऑटोमेटिक वीडियो को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, अब बोलने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ऐसा थोड़ा है कि मैं बोल दूंगा तो सारा के सारा, बहुत लोग ऐसे हैं कि सिर्फ वीडियो देखते हैं और चैनल को ना ही सब्सक्राइब करते हैं लाइक, तो हमको कोई ज़रूरी नहीं, आपको जो बुझाए वो करे, बस आप आसानी से पढ़े। और मैट्रिक में यानी कि जो बोर्ड एग्जाम होगा तो इसमें आप फुल में फुल अंक लाने की कोशिश करें, ठीक है। मैं जहां तक होगा आप कमेंट कीजिएगा, सारा भरपाई मैं अवश्य करूंगा। बस आप इतना सा कर सकते हैं कि अपना नाम लिखकर इस बार कमेंट करना है कि मैं वो बोल रहा हूं जो भी है, सोहन बोल रहा हूं कि जो भी है, कौन कुमारी बोल रहा हूँ, लक्ष्मी की जो भी होगा, ठीक है, अपना नाम लिखकर कमेंट कर देना है। लेकिन एक चैनल होगा, इसको कीजिए सब्सक्राइब या नहीं कीजिए, ये आपके लिए यदि महत्वपूर्ण चैनल है और इससे पढ़ते हैं तो सब्सक्राइब करना है कि या नहीं करना है वो अपना वाली बात है, ठीक है। लेकिन एक चैनल होगा इंग्लिश मैथमेटिक डॉक्टर, उसे आप सब्सक्राइब करके घंटी दबाने ना भूलें, क्योंकि विज्ञान का आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन बताया जाएगा और केमिस्ट्री का सूत्र इस तरह से बता दूंगा कि जितना भी Class 9th में है या कोई भी है तो आप आसानी से बना लीजिएगा।